Hey guys, welcome back to the channel. दोस्तों, इंडिया में ऑलमोस्ट 80% Artist इस चीज़ को लेकर स्ट्रगल करते हैं कि paintings सेल नहीं हो पाती हैं। सो, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ पांच ऐसे इंपॉर्टेंट टिप्स जिनको यूज़ करके आप अपनी paintings काफ़ी इजीली सेल कर सकते हैं। तो चलिए without further ado let's move to the point और बात करते हैं कौन से हमारे मेन पांच points. Let's go. Point number five से स्टार्ट करते हैं। Make a PDF of your work. जो भी आपके पास paintings अवेलेबल हैं सेल के लिए, उनकी आप एक अच्छी सी नीट एंड क्लीन पीडीएफ बना लीजिए। अब मैं अज्यूम कर रहा हूँ वैसे तो सभी को पीडीएफ बनानी आती होगी, लेकिन फिर भी एक सैम्पल पीडीएफ मैं आपको बना करके दिखा देता हूँ कि आपको किस तरीके से पीडीएफ बनानी है।
ओके, सो अब देखते हैं पीडीएफ कैसे बनानी है। सबसे पहले अपनी इमेज को पिक्सार्ट में ओपन कर लीजिए, उसके बाद फिट वाले आइकन पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर आपको अपना रेशो सेलेक्ट कर लेना है थ्री इंटू फोर। इमेज को थोड़ा अलाइन कर लीजिए और नीचे इसमें स्पेस छोड़ दीजिएगा जहाँ पर हम लोग इसका टाइटल और साइज़ वगैरह लिखने वाले हैं। अब इसमें थोड़ी शेडोज़ ऐड कर दीजिए, इससे हमारी पेंटिंग थोड़ी और प्रेजेंटेबल लगेगी। अब इसमें हम लोग टेक्स्ट ऐड करते हैं। टेक्स्ट आपको मेनली तीन ऐड करने हैं, टाइटल, मीडियम और साइज़। ये टेक्स्ट ऐड करने के बाद आप इसको एक नंबर दे दीजिए, जैसे कि मैं यहाँ पर इसको नंबर दे रहा हूँ नंबर वन। इस नंबर की रेफरेंस लेकर हम लोग एक प्राइस लिस्ट बाद में बनाएंगे, जैसे कि नंबर वन पेंटिंग का प्राइस है एटीन थाउजेंड, नंबर टू पेंटिंग का प्राइस है फिफ्टीन थाउजेंड, नंबर थ्री पेंटिंग का प्राइस है टेन थाउजेंड। इस तरीके से हम लोग इस नंबर के अकॉर्डिंग एक प्राइस लिस्ट तैयार कर लेंगे। तो फिर बाद में अगर किसी क्लाइंट को कोई पेंटिंग पसंद आती है पीडीएफ में से, तो वो आप उससे पूछ लीजिए कि आप उसका नंबर बता दीजिए कौन सा है, तो, तो आप फिर उसको प्राइस बता सकते हैं उसके अकॉर्डिंग। आप चाहें तो प्राइस पीडीएफ में इंक्लूड कर सकते हैं इसके साथ ही, बट ये तरीका मेरे हिसाब से थोड़ा ज़्यादा कारगर है। तरीके से आप अपनी सभी paintings को टाइटल और साइज़ वगैरह लिख के रेडी कर लीजिए। अब किसी भी पीडीएफ बनाने वाली ऐप में अपनी सभी paintings को सेलेक्ट करके ओपन कर लीजिए। मैं यहाँ पर डॉक स्कैनर यूज़ कर रहा हूँ। अब इसको हम लोग पीडीएफ में कन्वर्ट कर देते हैं। तो कुछ इस तरीके की पीडीएफ आपके पास बन के रेडी हो जाएगी। अब आप ये पीडीएफ किसी के पास भी भेज सकते हैं जिन्हें आपको अपनी paintings दिखानी है सेल करने के लिए।
Point number four, sell your paintings on Facebook. मैं यहाँ पर पर्टिकुलरली फेसबुक की बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि compare to any other social media, Facebook पर मुझे काफ़ी सारे कमीशन वर्क्स भी मिले हैं और मेरी कई सारी paintings फेसबुक के थ्रू सेल भी हुई है। इवन मुझे जॉब के लिए भी अप्रोच किया गया है फेसबुक के थ्रू, जो कि जॉब थी इलस्ट्रेटर की और पोर्ट्रेट पेंटर की। और अगर मैं इंस्टाग्राम और फेसबुक की बात करूँ तो इंस्टाग्राम पर ज़्यादा यंग ऑडियंस है, यानी कि फिफ्टीन टू थर्टी के बीच की ऑडियंस है। और वहीं पर अगर मैं फेसबुक की बात करूँ तो फेसबुक के ऊपर अबव ट्वेंटी फाइव की ऑडियंस है ज़्यादा। तो वहाँ पर आप साफ देख सकते हैं कि जो अर्निंग ऑडियंस है वो ज़्यादा फेसबुक के ऊपर है, जो कि आपकी पेंटिंग ख़रीदने की जो लोग क्षमता रखते हैं। देखिए, अपनी फ्रेंड लिस्ट में जनता जोड़ने की बजाय आप ऐसे लोगों को अपनी फ्रेंड लिस्ट में ऐड कीजिए, जैसे कि डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, लॉयर्स, ऐसे लोग, और उनकी आप प्रोफाइल चेक कर लीजिए। थोड़ा सा आपको प्रोफाइल चेक करने के बाद हिंट मिल जाएगा कि भाई ये बंदा आर्ट में इंटरेस्टेड है। आप फिर उनको अपनी फ्रेंड लिस्ट में ऐड कीजिए। और तो फिर नेक्स्ट टाइम जब आप पेंटिंग पोस्ट करेंगे, अगर उनमें से किसी को आपकी पेंटिंग पसंद आती है तो they will definitely message you about the painting.
बट वहीं दूसरी साइड अगर आप अपनी फ्रेंड लिस्ट में पंद्रह सोलह साल के लड़के लड़कियां जोड़ के बैठे हो तो फिर आपको क्या ही मैसेजेस आएंगे वो तो आप खुद भी समझ सकते हैं। दूसरा, आप आर्ट से रिलेटेड काफ़ी सारे ग्रुप्स ज्वाइन कर सकते हैं फेसबुक के ऊपर, जो आपको काफ़ी हेल्प करेंगे आपकी पेंटिंग सेल करने में। लेकिन जो इस तरीके के ग्रुप्स हैं जैसे कि सेल your art और ऐसे नाम वाले जो ग्रुप्स हैं उनको आप अवॉइड कीजिएगा, क्योंकि ऐसे ग्रुप्स में क्या होता है कि सिर्फ सेल करने वाले लोग इकट्ठे हो जाते हैं, बाय करने वाला कोई होता नहीं है। मैं खुद पर्सनली ऐसे काफ़ी सारे ग्रुप्स मैंने 2014 से ज्वाइन किए हुए हैं और आज तक मेरी एक भी पेंटिंग उनमें सेल नहीं हुई है। तो ऐसे ग्रुप्स को आप अवॉइड कीजिए क्योंकि उनमें सिर्फ पेंटिंग सेल करने वाले लोग इकट्ठा हो जाते हैं और फिर वो ग्रुप थोड़े दिन के बाद एक स्पैम बन के रह जाता है। तो ऐसे ग्रुप्स को आप अवॉइड करें। और तीसरी चीज़ आप कर सकते हैं Facebook market place. Point number three, show your work with confidence. काफ़ी सारे लोग अपने काम को दिखाने में हिचक महसूस करते हैं, अपने काम को दिखाने में इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंट वो महसूस नहीं करते हैं। तो उस हिचक को आप थोड़ा सा साइड में रखें और कॉन्फिडेंटली अपना काम दिखाएं जिसे भी आप दिखा रहे हैं। तो क्योंकि जब भी आप अपना काम किसी को दिखाते हो तो आप अगर कॉन्फिडेंस के साथ वो काम अपना दिखाओगे तो वो कॉन्फिडेंस सामने वाले के ऊपर रिफ्लेक्ट होगा। और अगर आप एक हिचक के साथ, एक डाउटफुलनेस के साथ अपना काम किसी को दिखा रहे हो, किसी को डिस्प्ले कर रहे हो, तो फिर वो चीज़ भी सामने वाले के पास रिफ्लेक्ट होगी। और अगर आप अपने काम को लेके कॉन्फिडेंट नहीं हो तो आप ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि सामने वाला आपके काम को लेके कॉन्फिडेंट फील करेगा। Point number two, make network with cross field artist, यानी कि interior designers, fashion designers, illustrators, photographers, architects, graphic designers, ऐसे लोगों के आपको टच में रहना चाहिए। इनसे आपको दो चीज़ों में हेल्प मिलेगी। एक तो इनके ज़रिए आपको काम मिल सकता है, दूसरी चीज़ ये आपकी पेंटिंग सेल करवाने में भी आपकी हेल्प कर सकते हैं। और इसमें सबसे बड़ा रोल अदा करते हैं इंटीरियर डिज़ाइनर्स। तो अगर आपके टच में कोई इंटीरियर डिज़ाइनर है पहले से तो आप उन्हें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, और नहीं है तो कोई बात नहीं है। सिंपल आपके पास मोबाइल है, अपना मोबाइल ऑन कीजिए और गूगल को बोलिए इंटीरियर डिज़ाइनर्स नियर मी।
मुझे आपके आसपास कुछ आंतरिक डिज़ाइनर की जगहें मिली है।
तो जैसा कि इसने बताया, अब जो आपके पास रिजल्ट्स आते हैं आप इन रिजल्ट्स में से शॉर्टलिस्ट कर लीजिए। पहले आप इनका काम चेक कर लीजिए इनकी वेबसाइट पर या फिर इनके इंस्टाग्राम हैंडल पर, जो कि आपको यूजुअली इसमें मिल जाएगा। और फिर काम चेक करने के बाद जिनका भी आपको काम अच्छा लगता है आप चेक कर लीजिए कि वो एक्टिवली काम कर रहे हैं या फिर नहीं। तो जिनका भी आपको काम अच्छा लगता है फिर आप उनका नंबर ले लीजिए वहाँ से। और तो ऐसे आप कम से कम 20 लोगों को कॉन्टैक्ट कीजिए और उनके साथ टाई अप कीजिए। और इसमें आपको ज़्यादा कुछ करना भी नहीं है, आपने पीडीएफ बनाई हुई है, वो पीडीएफ आपको सिर्फ उन सभी के पास भेज देनी है। और जैसे ही उनमें से किसी को कोई पेंटिंग पसंद आती है वो पेंटिंग आप रेडी कर सकते हैं, वो पेंटिंग आपकी सेल हो जाएगी। और पीडीएफ के अंदर से जो भी पेंटिंग आपकी सेल हो जाती है उसको आपको वहाँ से हटाना नहीं है, रिमूव नहीं करना है, आप उसके ऊपर छोटा सा सोल्ड लिख दीजिए नीचे, और ताकि कोई भी अगर उस पेंटिंग को चेक करे तो उसे मालूम हो जाए कि भाई ये पेंटिंग सेल हो चुकी है ऑलरेडी, और अगर उन्हें कोई और दूसरी उसी टाइप की पेंटिंग चाहिए तो वो आपको कॉन्टैक्ट कर लेंगे। बट अगर आप वहाँ से वो पेंटिंग हटा ही देंगे तो फिर वहाँ से उसकी भी गुंजाइश ख़त्म हो जाती है। बाई चांस उन्हें भी वो पेंटिंग पसंद आ जाए तो वो आपको कॉन्टैक्ट कर सकते हैं कि भाई आप ऐसी दूसरी बना सकते हो या फिर आपके पास ऐसी सिमिलर पेंटिंग कोई अवेलेबल है तो।
अब हम लोग बढ़ते हैं हमारे मेन पॉइंट यानी कि पॉइंट नंबर वन की तरफ, फोकस ऑन योर वर्क। देखिए, हमारा वर्क ही है जो हमें स्टैंड आउट करने में हेल्प करता है, तो आपको कंटिन्यूसली अपने वर्क को इम्प्रूव करने पर फोकस करना चाहिए। उसके साथ साथ आप काफ़ी सारे एग्जीबिशंस में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं, जो ऑफलाइन हो या फिर कोई लोकल एग्जीबिशन है या फिर कोई ऑनलाइन एग्जीबिशन है। काफ़ी सारे फ्री एग्जीबिशन होते हैं, आपको उनमें पार्टिसिपेट करना चाहिए। कोई भी आपको मौका मिले तो आप उसे मत छोड़िए, आपको ज़रूर पार्टिसिपेट करना चाहिए। पार्टिसिपेट करने का एग्जीबिशंस में ये बेनिफिट होता है कि वहाँ पर आपको फ़िल्टर होकर ऑडियंस मिलती है, यानी कि वहाँ पर सिर्फ वही लोग आते हैं ज़्यादातर जो कि आर्ट में इंटरेस्ट रखते हैं, और फिर बाद में वही आपके पोटेंशियल बायर भी बन सकते हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए Happy Painting. आपने मुझे इतना समय दिया उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।